हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है बेस्ट नोट्स ट्यूटोरियल में। और आज मैं बात करूंगा आपके सामने कि स्क्रीनिंग जो है, बहुत सारे लोग इससे घबरा गए हैं और उन्हें लगता है कि जो क्वेश्चन है उनका यूजुअली जो बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि हम एलटी टारगेट करें, हम लेक्चरर टारगेट करें। आ, कुछ तो ये हैं कि जिन्होंने UP tgt के लिए भी भरा है यहाँ से uttarakhand से, तो UP tgt के लिए टारगेट करें या पीजीटी टारगेट करें, किस तरह से हमें तैयारी करनी चाहिए। तो पहली चीज़ तो ये है कि पहले अगर हम देखें कि यहाँ पे इंग्लिश लिटरेचर के लिए मैंने अभी तक नोट्स दिए हैं और अब हम स्क्रीनिंग शुरू कर रहे हैं पाँच तारीख से। आप लोगों को बहुत जल्द आप डेमो वीडियो भी देख लेंगे, तो सारे सब्जेक्ट की डेमो वीडियोज़ आपकी चैनल पर अपलोड हो जाएंगी इस चैनल पर। और हम अब मैं बात करूंगा कि ये एक्चुअल में आप लोगों के लिए एक सिरदर्द वाली बात नहीं है कि स्क्रीनिंग आया है। ओके, स्क्रीनिंग को आप एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखिए। आप लोगों के पास पहले सब्जेक्ट था तो आप लोगों के लिए जो वैकेंसी आई है अभी uksssc में, आप वो कर सकते हैं, उसमें तैयारी कर सकते हैं। 800 से ऊपर उसमें आप लोगों के पोस्ट हैं और आप लोगों को उसमें तैयारी अगर आप स्क्रीनिंग की करते हैं, एक चीज़ बहुत ध्यान से सुनिए, आप लोगों के पास में दो स्टेजेस हैं। फर्स्ट स्टेज है आपका स्क्रीनिंग। अब आप खुद सोचिए कि अगर आप स्क्रीनिंग से बाहर नहीं निकल पाए या क्वालिफाई नहीं हो पाया तो आपका जो सब्जेक्ट है वो कितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों नहीं है, वो वहाँ का ही रखा रहेगा। दूसरी चीज़, एक चीज़ और अच्छी बात है कि जो अगर हम बात करें कि साइंस सब्जेक्ट की बात करें, चलिए साइंस की बात करते हैं या इंग्लिश लिटरेचर की भी बात करते हैं, तो यूजुअली ये एक कॉमन एक आप कह सकते हैं फिनोमेना कह सकते हैं, या हम जो जैसे इंग्लिश लिटरेचर का अगर मैं बात करूं तो मैंने जो इंग्लिश लिटरेचर पे है, जब अगर पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन की बात करें तो उस टाइम मैंने टोटली जो फोकस किया था वो किया था आपका इंग्लिश लिटरेचर पे या स्पोकन इंग्लिश पे, ऑलराइट, या वोकैबुलरी पे। तो मेरा जो बाकी सब्जेक्ट थे वो सारी चीज़ें क्या हो गई थी, जो हिस्ट्री थी, ज्योग्राफी थी, वो चीज़ें इधर उधर हो गई या हम कह सकते हैं कि बहुत ही लो लेवल पे आ चुकी थी। लेकिन जब बाकी चीज़ों की तैयारी करनी है, जैसे कि अब जो टारगेट कर रहे हैं वो आपका पीसीएस का है, ऑलराइट, या आप देख सकते हैं कि कई लोग एआरओ की तैयारी कर कर रहे हैं। इससे पहले हम एआरओ की तैयारी करवा रहे थे अपने चैनल पर, तो उसमें हमने कोर्स बनाया था जो एआरओ का है। उस टाइम उससे पहले तो लगभग जो दो दो तीन साल अभी हो चुके हैं जिसमें हमने जियोग्राफी और हिस्ट्री, मैंने खुद जियोग्राफी और हिस्ट्री जो इन डेप्थ पढ़ी है वो पढ़ी है मैंने इन्हीं दो और तीन सालों में। तो अब मुझे लगता है कि मैं स्क्रीनिंग अगर होती भी स्क्रीनिंग तो मेरे लिए बहुत ईजी होता है स्क्रीनिंग को गो थ्रू होने के लिए। तो फिर उसके बाद जो इंग्लिश का सब्जेक्ट होता वो मेरे लिए ईजी होता। अब आप एक चीज़ इस चीज़ को भी देखिए कि जो फर्स्ट में अगर आपका मैथ्स बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपके सामने स्क्रीनिंग है तो आपको उसे क्लियर करना ही पड़ेगा, आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक शेड्यूल बनाया है, आप इसे अपॉर्चुनिटी की तरह देखिए। ये फॉर्म भी आप सारे फिलअप कीजिए uksssc के, और उसको आप अपना एक वहाँ भी बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट हैं, तो अगर आप वहाँ पर स्क्रीनिंग के लिए जो आप तैयारी करेंगे तो वहाँ पर भी आपको काम आएगी। और स्क्रीनिंग को इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग कीजिए कि इन केस कोई और वैकेंसी आती है तो उसमें भी आप अच्छे से कर पाएंगे। तो सारी चीज़ों के लिए, इसके लिए आप लोगों के पास में मैं बता रहा हूँ कि जो स्क्रीनिंग है या जो अभी एग्ज़ाम होगा उसमें आपके कम से कम थ्री मंथ्स तो हम ये मान के चल चलेंगे कि इतना तो लगने वाला है थ्री मंथ्स। तो थ्री मंथ्स में आपकी स्क्रीनिंग के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छे से आप तैयारी कीजिए। और जो सब्जेक्ट है उसे आप थोड़ा रिड्यूस कर दीजिए। जैसे पहले मैंने syllabus दिया था आपको कि टेन आवर्स का जो syllabus था, एट टू टेन आवर्स का, तो वो अलग तरह से था। लेकिन अब आप जो सब्जेक्ट है उसे कर दीजिए टू आवर, क्योंकि सब्जेक्ट के लिए आपको फिर बाद में टाइम मिलेगा। और जो स्क्रीनिंग है उसे दीजिए आप सिक्स टू एट आवर्स। तो आपको जो स्क्रीनिंग है वो किसी तरह एनी how आपको फाइट करनी है। स्क्रीनिंग के बाद जो होगा वो कंपटीशन ऑलरेडी लो हो जाएगा आपके अपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, स्पेशली इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट्स के लिए या साइंस स्टूडेंट्स के लिए। तो उनका जो अपना सब्जेक्ट है, क्योंकि अगर आप हिस्ट्री के टीचर हैं या टीचर बनना चाह रहे हैं इन चीज़ों की, तो आप ऑलरेडी इन चीज़ों को प्रिपेयर कर रहे होंगे। लेकिन अगर आप साइंस सब्जेक्ट से हैं तो आपको बहुत बेसिक से चीज़ें समझनी भी हैं, और अगर आप बेसिक से चीज़ें समझने की कोशिश नहीं करेंगे तो आप अच्छे से याद चीज़ों को नहीं रख पाएंगे, तो स्क्रीनिंग में आपको प्रॉब्लम होगी। तो बेसिक से सारी चीज़ें समझिए और अपना जो स्क्रीनिंग के लिए टाइम है उसे बढ़ा दीजिए। ऐसा ना हो कि आप सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा अच्छा कर रहे हों लेकिन स्क्रीनिंग क्वालिफाई ना हो, तो उसमें आप लोगों को प्रॉब्लम होगी। तो सब्जेक्ट को आप टू आवर्स क्यों पढ़ना है, क्योंकि जो टू आवर है वो आपको सब्जेक्ट के टच में रखेगा। बिल्कुल अगर आपने बिल्कुल सब्जेक्ट छोड़ दिया, कई लोग ये भी गलती करेंगे कि वो सारे लोग स्क्रीनिंग पर ही फोकस करना शुरू कर देंगे। उसके बाद जो आपको टू मंथ्स का टाइम अगर मिला तो टू मंथ्स के टाइम में आपका फिर सब्जेक्ट में वापस आना बहुत मुश्किल हो जाता है, चाहे वो साइंस सब्जेक्ट हो, इंग्लिश लिटरेचर हो या कोई और हो। तो आप लोगों को क्या करना है, टू आवर सब्जेक्ट को भी देना है, जिससे आपकी जो वोकेबलरी है, रिलेटेड वोकेबलरी है सब्जेक्ट से, वो बनी रहेगी। तो ये है आपका एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर स्क्रीनिंग आई है तो उससे आपको घबराना नहीं है, आपको उससे लड़ना है। क्योंकि और एक चीज़ और है कि आप अभी अगर सोच रहे हैं कि मैं सिक्स टू एट आवर्स पढ़ूंगा, तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ सिक्सटीन आवर पढ़िए, क्योंकि आपके पास नेक्स्ट सिक्स मंथ है। ऑलराइट, तो ये जो आपका स्ट्रगल पीरियड है इसको बहुत अच्छे से स्ट्रगल कीजिए। सिक्स मंथ्स में अगर आपको जॉब मिल जाती है तो उसके बाद ये सारी चीज़ें आप लोगों को बहुत अच्छा फील होगा कि हमने ये सारा स्ट्रगल किया और हम इसमें गो थ्रू हो गए। लेकिन कहीं अगर कहीं एक दो नंबर से अगर कोई रुक जाता है तो लाइफ टाइम एक बहुत बड़ा सेटबैक लगता है या इंसान सोचता रहता है कि काश ऐसा हो जाता तो। तो उस वो एक दो नंबर या चार पाँच नंबर की वजह से रह जाना बहुत बुरा लगता है। तो इसलिए मेरा कहने का मतलब है कि सिक्स टू एट आवर्स या टेन आवर्स या ट्वेल्व आवर्स की बात छोड़िए, आप कम से कम सोलह घंटे पढ़िए, क्योंकि कंपटीशन जितना भी हो आपको हाईएस्ट मार्क्स अपने आप गेन करने चाहिए या कोशिश ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि जो तारों के लिए कोशिश करेगा ज़रूर स्टार्स के बीच में तो गिरता ही है, अगर गिरेगा भी तो स्टार के बीच में गिरेगा। तो आप लोगों को ये चीज़ें ध्यान रखनी है, बहुत अपनी तैयारी शुरू कीजिए, स्क्रीनिंग से डरना नहीं है, अपॉर्चुनिटी आपके पास में ये एक अपॉर्चुनिटी की तरह है, आप इसे U K S triple S C में भी यूज कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अपने ग्रुप में।